असलामलेकुम शूदेंट्स अब हम लोग इस लेक्टर में स्टड़ी करेंगे कि हाइव वोल्टेज एसी की जनरेशन कैसे करनी है उसके अंदर हम लोग स्टड़ी करेंगे क्यास के ट्रांस्फॉर्मर्स हमें क्यूं चाहिए ठीक है क्या मतलब है कि आप मल्टिपल ट्रांस् करेंगे उसकी वजा होती है कि वेट जोन से ना होल पूरे यूनिट का जो है वह बढ़ जाता है अगर आप एक ट्रांस्फॉर्मर बढ़ाएंगे उसकी आपने और पूर्पूर्ट केवी से जाधा लेनी है तो आप वाइंडिंग जाधा करेंगे तो ओवराल वेट इंक्र चाहिए इंस्टॉलेशन जाधा होगी हर चीज उसकी जाधा होगी ठीक है तो जब वेट इंक्रीज करेंगा तो हटी सखचा बढ़ जाता है ट्रांस्पोर्टेशन का हर चीज चीज का ठीक है तो अब क्या कि आपने कि जब उसको चोटे यूनिट्स में डिवाइड करके आ आपकी इंस्टॉलेशन भी असान हो जाएगी ठीक है तो इसी तरह उन्होंने आगे लिखा है कि ट्रांस्फोर्मर कॉस्ट पर गिवन वोल्टेज में भी रिडियूस ठीक है तो आपने जाहिर एक अगर आपने पर प्रांस्फोर्मर बनाना है तो उसके अंदर आप सोंसो केवी वाले पांच यूनित लगाएंगे तो हर इंडिविजल यूनित की जो इंसुलेशन की कॉस्ट है वो तो काम हो जेगी तो उससे आपका यह है कि जैसे के आप पांसो के पी इंसुलेशन करें आप अंडर हंड है ठीक है इसमें हम एक्स्प्लेशन करेंगे के कैस्केड़ेद ट्रांस्पोर्मर जो है उसकी बएसिक वरकिंग प्रिंसिपल किया है इसके अंदर आप यह आलीग सक्राईव है इसकी तेन स्टेजित लिगाई आपकी यह individual units को represent का रही है जो dotted line में आपके rectangles बने हुए ठीक है अब हम यहाँ पर पहले unit को देख लेते हैं पहले unit के अंदर देखें एक यह winding है एक यह winding है और एक यह winding है ठीक है यह आपकी primary winding है यह आपकी secondary winding है और यह आपकी tertiary winding है ठीक हो गया अब अभी यह फिलहाल जो यह piece है ना इनको आप ignore कर दें ठीक है इनको हम आगे जाके देखेंगे कि यह क्या चीज़ है फिलहाल आप इन्हें ignore कर दें अभी हम यहाँ पर windings की बात करते हैं ठीक है जो जिस तरह इसके अंदर तीन windings है next stage के अंदर भी तीन winding है ठीक है यह आपकी primary winding है यह आपकी secondary winding है और यह आपकी यह आपकी secondary winding है उसको मैं n capital N scandals देती हूं यह आपकी overall secondary winding है इसको आपने दो हिस्सों में divide कर दिया है एक यह हिस्सा इसके number of turns जितने उनको के equal है ठीक है उसकी क्या वज़ा है कि जो आप यहां से low voltage input पर दे रहे हैं वो ही इसकी tertiary winding पर voltage आए क्योंकि इसकी जो tertiary winding है इसने next stage की primary को feed करना है ठीक है तो उसकी वज़ा से same number of turns होंगे तो same input voltage जाएगा हर stage पर और secondary के यहां यह वाले number of turns है यह भी same है तो same output voltage आएगा हर stage का ठीक है तो stage 1 का हमारा output voltage अगर V आ रहे है तो stage 2 के जो secondary के turns है उसके across output voltage V ही आएगा लेकिन ground के respect से यह और यह दोनों को plus करके V plus V 2 volts हो जाएगा ठीक हो गया आप यहां पर notice करें कि secondary जो है सब की अपस में series में connected है यह देखें series में connected है ठीक है इसी तरह third stage की output की भी जो secondary है उस पे हमारा voltage V आ रहे है लेकिन चूंके series में connected है तो इन दोनों को plus करके 2 V plus V ground के respect से हमारा overall जो voltage है वो 3 V आ गया ठीक हो गया इसको हम दुबारा एक दफ़ा शुरू से देख लेते हैं उसमें यह देख लेते हैं कि यह हमारी प्राइमरी है इसके number of turns same as the tertiary ठीक है फिर इस tertiary के number of turns same इस प्राइमरी के ठीक है और वही V in इदर होगा जब V in इस इन तीनों का सेम है इसके मतलब यह है कि Vs भी जोंस है न वह सेम होगा Vs हमारा fill hall वह V के equal है तो इस stage पर हमारा output voltage V आएगा और यहां पर भी हमारा output voltage V आएगा ठीक है तो यहां पर ground के respect से यहां तक हमारा V voltage है अब ये वाला v plus ये वाला v, याणि के v plus v, ये ground के respect से हमारा 2 volt हो गया, ठीक है? फिर ये वाला voltage plus ये वाला voltage, ground के respect से हमारा 2 volt plus v, ये 3 volt हो गया, ठीक है? तो ये add क्यूं हो रहे हैं आपस में? चुनके यह सीरीज में connected है यह इसके साथ सीरीज में connected है यह चीज सीरीज में ठीक है फिर यह इसके साथ सीरीज में connected होने के वज़ा से इन तीनों का voltage आपस में add-up हो रहा है ठीक हो गया, hopefully यहां पर आपको समझ लाग गई होगी कि basic cascated transformer किस तरह वर्क कर रहे हैं ठीक है, next हम यहां पर आते है, next slide में इन्होंने वही जो मैंने आपको बात पहले explain की है, वही words में लिखी है, ठीक है, इसको हम अब जल्दी से देख लेते हैं, यह आपने अलड़ी देख लिया है, तो अब आसानी होगी आपके लिए, ठीक है, the primary of the first stage transformer is connected to a low voltage supply, ठीक है, यहा label across the secondary, ठीक है, कोई जो भी आपने number of turns रखे हैं, उसके साफ से कोई भी voltage आपका, यहां पर low voltage supply है, जो उनसी low voltage supply आरही है, और output voltage आपका, secondary पर, जो है, वो वी आ रहे है, ठीक है, तो जो आपकी tertiary winding है, इसके जो उनसी है, number of turns, same as primary winding है, ठीक है, Np is equal to Nt, ठीक होगा, यही बा first stage has the same number of turns as the primary winding, ठीक है, और इसके लावा उनने कावे है, कि यह इसकी tertiary winding है, यह second stage की primary winding को feed करी है, फिर सी तरह second stage की tertiary winding है, वो third stage की primary winding को feed करी है, तो बाकी उनने आगे लिखा है, जो टू वोल्ट और फिर थ्री वोल्ट की यहां पर बात की वी है, तो यह वो ही basically बताया है यहां पर इसकी जो secondary है, first की उसका voltage आ रहा है भी, second की secondary पर भी यहां voltage भी आएगा, लेकिन overall 2 हो जाएगा, दोनों को plus करके, ठीक है, इसी तरह third की भी tertiary पर overall voltage भी आएगा, लेकिन plus करके आपका 3 वोल्ट हो जाएगा, ठीक है, तो यह यहीं पर यही बार discuss की रही है, नेक्स सब्सक्राणब आपको, यहां पर इन्होंने बताया है, कि अपर यह जो फिर्स आपकी है, इसका जो metal tank है, यह grounded है, ठीक है, जो यहां पर यह second है, यह not grounded, यह नहीं है grounded, यह वाला metal tank भी not grounded, अब नोट ग्राणड़ अब ने से क्या है, कि यह देखे ना, इसका जो voltage है, वो first क यहें पर वीप और यह ग्राउंड के इलावा यह वला वोल्टेज टू वीपे है ठीक है तू वीपे तो उन्होंने यह कहा है कि यह ग्राउंड के साथ ना इनको good इंसुलेशन देने पड़ यह good solid इन सॉलिशन ठीक है यह बस यही पर इन्होंने यही बात बताई हुई है कि जो स्टेज 2 और 3 है इनको सॉलिशन दें चूंकि इनका ड्रेक ग्राउंड का कनेक्शन नहीं है और इनका वोल्टेज भी इनके अक्रॉस ओवराल ज्यादा आ रहा है ठीक है यहां पी यह बात इसक का लोड है तो यहां पर जो पी इन्होंने डिफाइन किया हुए ना वो चूंकि एक स्टेज का ठीक है सिंगल स्टेज का आउटपुट यानिके आउटपुट स्कैंडरी आउटपुट कैलें इसको वो क्या है वो वी है ठीक है तो उस वी की वजह से पावर क्या होगी वी आई हो जएगी ठीक है यह बात तो ओवराल पावर क्या होगी 3 वी आई इस एकल तो 3 पी चूंकि यह 3 वोल्ट है तो ओवराल पावर हमारी 3P होजेगी ठीक है अब यहां भी नहीं यह concept तो इसके पावर है फीचैरत अगर इसकषा संद्री की पावर होगी तो आपकी प्राइमर की पावर का इक्कल होती है और नहीं प्रॉडक्त होती है करंट और voltage का तो अगर primary का current ज्यादा है तो scandry के current काम हो जाता है अगर primary चुंकि at the same time current काम हो रहा हुआ यह अगर voltage ब्ह stratoss क mispon तो पायवर ओवर है स्धिमर्ट सेमय नहीं लहती पावर ह्सकांडरी की वह होगी है हमारी primary की पावर ठीक है अब लोगही सेकंड क्रिक coffee इसके जो 2nd का मारा केंडरी का जो सकेंडरी मारी वाइंडिंग ए उसके क्रॉस भी वोल्टेज़ वी है चाहिए जिस तरह इसके अक्रॉस भीड्य था वैसे ही इसके अक्रॉस भी है दो इसके सब्सक्राइब पावर भी होगी लेकिन अब जो इसका इसके अक्रास्वर पी नहीं होगी उसकी वज़ा ये कि ये ओवराल ट्रांस्फोर्मर आप देखें तर्श्री वाइंदिंगे लेकिन एक किसम की इसे और श्केंडरी कहा लेना इसको चुक्कि ये जो प्राइमरी है लेकिन दूनों को उन दोनों में वॉल्टेज पिंद्डी प्राइमरी वाइंडिंग से ही इन दोनों वाइंडिंग पे वोल्टेज किया यानि कि इसी की पावर गई है दोनों पर तो जो आपकी प्राइमरी वाइंडिंग के अंदर पावर होगी ना वो इन दोनों को एड़ करके होगी ठीक है इन दोनों को प्लस किया आपने इन दोनो प्राइमरी की पावर होगी फिर से इन दोनों को एड़ करके होगी ठीक है टूपी प्लस पी चुंकि इन दोनों में जो पावर जा रही है वो उसके लिए रिस्पॉंसिबल प्राइमरी ही है इसी तरह जो है हमारा जो प्राइमरी है ना फर्स्ट का वो सबसे ज़्यादा प्राइमरीं फ्राइमरीव कर इस प्राइमरी बूरस तरह जो है वोगिआ है जो है वहां में प्राइमरीं फेंन नArthur इसी ऑर यही बात एक्स्पेंड की वीए लोटिंग ए साफ से इसकी चुंके 3P लोटिंग है तो इस हिसाब से हमें इसकी डिजाइनिंग, इसकी इसकी इंसुलेशन की और हार चीज की डिजाइनिंग इसी हिसाब से करनी पड़े की So that's all for cascated transformers. See you in the next lecture.